नमस्कार दोस्तों दोस्तों यदि आप अपने मुबाइल का साफ्टवेर अपडेट करना चाह रहे हैं और अपडेट करने पे आपको देखे यहां पर अपडेट करने पे आपको चूज पैकेज का अपसन नहीं आ रहा है में इस आप आफ लाइन कोई भी पैकेज आपने जि मैं आपको यही बताने जा रहा हूँ मैं है मैंस अपनी चैनल टेक लाइफ इंदी वर्ड पे आप सभी का स्वागत करता हूँ यदि आप चैनल पर नेध चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे साधी साथ बेल आइकन प्रस कर दीजे जिससे हमारे लेटिस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके आई वीडियो केरवड़ते हैं जैसा कि आप सामने देख रहे हैं जब भी हमें सिस्टम का अपडेट करना पड़ता है यहाँ पर मैं नेट इनेबल कर देता हूँ वाइफाई से मैं कनेक्ट कर दे रहा हूँ और वाइफाई से कनेक्ट करने के बाद यहाँ पर मैं नेट इनेबल कर दिया और यदि मैं यहाँ पर अपडेट करना चाहता हूँ तो सिटिंग में आके यहाँ अबाउट फोन पर हमें आना है about phone में हमें यहाँ पर system update करना है सामने यह देखिए system update का option सामने है और यदि देखिए चिक कर रहा online की कोई यहाँ पर update है या नहीं है तो यहाँ पर लेकिन यदि हमने कोई zip file डाउनलोड की उसको update करना चाहा है आफ लाइन तो हम right side में देखिए यहाँ पर three points दिखाए रहा है यह वाला इसको touch करते ही हमारे सामने यह चाहरे आप साना गए download latest package update setting what's new more अब यहाँ पर हम चाह रहे है आफ लाइन मींस होता है कि हमारे SD card में या pen drive में जो भी data मौझूद है जो भी हमने zip file वहाँ पर download करके रखा हुआ है वह हमारा यहां से update हो जाए जैसा कि यहाँ आप देख रहे हैं हमारे सामने दिखा रहा है कि यह वाला stable version यहाँ पर available है online लेकिन इसको करने में आपको काफी समय लग जाएगा network की problem की वज़ा से हो सकता है disconnect भी हो जाए तो यहाँ पर offline update सबसे अच्छा रहता है secure रहता है लेकिन उसको आप कैसे करेंगी तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे three dots है लेकिन इसमें जो भी option आपके सामने आ रहा है चूज update package का तो इसके लिए हमें करना क्या पड़ेगा हमें यहाँ पर जो आपका सामने जैसे MIUI का 11 वर्जन दिखा रहा है हमें just यहाँ पर कई बार टच करना पड़ेगा यह देखिए हम करेंगे मैसेज पाप अफ हो गया नीचे additional update features are on यहाँ पर जो और सारे features हैं वो आ गए हैं अब यहाँ पर जैसे 3.right side में उपर टाप पर कारनर पर है इसको हम टच करेंगे तो यहाँ चूज update package का option हमारे सामने आ जा रहा है और यहाँ से हम अपने offline जो भी हमने zip file डाउनलोड की है उसको यहाँ से यह देखिए हम चूज update package को select करके यहाँ जहां भी हमारी फाइल पड़ी हुई है उस फाइल को हम से अपडेट कर सकते हैं तो आशा करता हूँ आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी काफी आपके झापकर जो कर दो atom हुई तो आपको हमारी आपके।